नमस्कार मैं डॉक्टर आमित माथुर सीनिय कंसल्टेंट गैस्ट्रोंट्रोल्जिस्ट मंगलम हॉस्पिटल और प्रोफेसर हेड निम्ज अस्पताल आज एक बड़ा कॉमन और इंपॉर्टन टॉपिक यानि की टुबर क्लोसिस टीबी के बारे में बात करूंगा और वो भी पेट की टीबी क्योंकि अपन लोग ज्यादा तर सुनते हैं और लोगों को यही आइडिया होता है कि यह सिर्फ फेंपणों की ही टीबी होती है पर यह आतों की और पेट की जी आई टुबर क्लोसिस बड़ी कॉमन बेमारी है और इसको जितना जल्दी इलाज हो सके उतना ह आसान होता है ट्रीटमेंट और जितना ही डिले करते हैं अपन डाइग्नोसिस और ट्रीटमेंट में उतनी ही मुश्किले आप में पैदा हो जाती है तो यह कहां की होती है टुबर क्लोसिस अगर अपन गेस्टों इंटरस्टाइनल ट्रैक देखें तो यह अपना जो है खान common tuberculosis स्टमक की भी होती है इसोफेगस की भी होती है पर अनकॉमन है कॉमन जो है वो अपनी छोटी आथ की tuberculosis है और ये इतनी कॉमन है कि हम जब भी कोई मरीज आता है ये किस तरीके से प्रेजन्ट होती है ज्यादा तर लोग आते हैं जिनके अंदर पेट में दर्द होता है और ये पेट में दर्द अभी का नहीं होता है आट-ाट महीने साल बर निकल जाते हैं और इनका ये लोग बा बीच में बिल्कुल ठीक रहते हैं तो लोग इसको पता नहीं सोचते हैं कि ठीक ठाक है कोई कैस की तकलीफ है पर इनको रिकरिंट अटैक्स हो रहे होते हैं इंटस्टैनल अब्स्ट्रक्शन के यानि कि आत थोड़ी सी सिकुड रही होती है और उसकी वज़े से चोटी आत नहीं गांटें होती हैं पेट के अंदर वो बड़ी हो जाती है उससे टुबर क्लोसिस हो जाती है और एक पेरिटोनियम में टुबर क्लोसिस होती है जिसकी वज़े से पेट में पानी भर जाता है तो उसमें जो पेट में पानी बरता है हलना कि लिवर की बिमारियों में भी बढ़ता है पर टीवी एक दूसरा बड़ा कारण अपने देश में है जिसको कि हमेशा हमें ध्यान रखना चाहिए और बहुत बार लिवर वाले पेशेंट्स के साथ में भी टुबर क्लोसिट हो जाती है तो छोटी आथ की बड़ी कॉमन है उसके बाद में बड़ी आथ और फिर पेट यानि स्टमक के अंदर और इसोफेगस के अंदर भी होती है तो इसको हमारे पास में जब मरीज आते हैं और इन आतों की तकलीव के अलावा भी उसके हैं भूग बंद हो जाती है बुखार चल रहा हो सकता है पर इतना कॉमन नहीं है बुखार जितना की इपने फेपड़ों की बेमारी में है और वजन काफी कम हो जाता है बहलत ओवर पीरिड और टाइम आठ किलो से लेकर के पंदरा किलो तक उसका वजन कम हो जाता है और बस उसके बीच-बीच में पेट में दर्द होते है पेट में आफरा आता है उल्टिया होती है और बीच-बीच में आराम मिल जाता है पर वो ध्यान नहीं देते लोग बाग और ये पता चलता है कि ये फुली बनोन टिबर क्लोसिज है तो इसको diagnosis के लिए हमारे पास में बहुत तरीके हैं जिसके वएसे करते हैं हाला कि मुश्किल होता है क्योंकि छोटी आथ की जो common tuberculosis है वहां तक हमारे दुर्बीन के endoscopy पहुँच नहीं पाती है तो हम CT scan, barium meal follow through और अगर पेट में पानी होता है तो पानी निकाल करके उसकी जाच करते हैं जिससे हमें पता चलता है कि ये TB है कि नहीं है और बहुत बार हमारे को empirical trial tuberculosis कर देना पड़ता है तो इसके जब हम एक बार डाइग्नोस कर लेते हैं कि हाँ भई यार ये tuberculosis है, इसका वजन कम हो गया इसके पेट में दर्द है, जिसमें कि आते सिकुड गई है क्योंकि सिकुड ना आतों कि हम मादते हैं कि अगर 10 मरीज हैं उसमें से 7-8 tuberculosis ही कारण मिलते है हाला कि और भी कारण है, कोई ischemic disease हो जाती है कभी कभी cancers भी हो जाते हैं पर commonist cause अपने देश में tuberculosis है जिसे कि आते सिकुड जाती है तो हम उनको simple दवाईया tuberculosis की शुरू करते हैं और हम उसका response देखते हैं पर बहुत बार ऐसा होता है कि उनका खाना पीना restrict करने के बाद में उनकी TV की दवाईया शुरू करने के बाद में भी उनको आराम नहीं मिलता तो ऐसे लोगों को हमारे को उनको operate भी खराना पड़ता है क्योंकि ये बिल्कुल आराम नहीं मिलता है पर ये resections होते हैं, anastomosis होता है इससे काफी आराम मिल जाता है तो मैं आज आपको ये basic जानकारी दी है कि tuberculosis एक common pate की बिमारी है इसका अपने को ध्यान रखना चाहिए और जल्दी diagnosis करना चाहिए जिसने की आसान treatment जो की medical management हो सके क्योंकि उसके बाद में endoscopic और surgical management difficult होते जाते हैं इसके बारे में आपको और कोई जानकारी चाहिए तो मुझे आप संपर कर सकते हैं facebook में और हमेशा ध्यान रखें कि पेट की बिमारी हमेशा साधारन नहीं होती है ये common problem जो की अपने देश में है ये पेट के अंदर भी हो सकती है Thank you